नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज हम लोग सुदर्शन जी द्वारा रचित कहानी सन्यासी के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ के सारांश को देखा था। यदि आपने उस कहानी को नहीं पढ़ा है तो अवश्य पढ़ लें और फिर इस प्रश्न उत्तर को देखें, इससे आपको इसे समझने में आसानी होगी। आइए देरी ना करते हुए हम पाठ के प्रश्न उत्तर को देखते हैं। तो सर्वप्रथम वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि बहुविकल्पी प्रश्न है। आइए पहले प्रश्न को देखते हैं। इसमें जो पहला प्रश्न है हमारा कि पालू किस राज्य का निवासी था। यहाँ पर देखिए चार विकल्प दिए गए हैं, क गुजरात, ख राजस्थान, ग पंजाब और घ महाराष्ट्र। तो यदि आप इस रचना को पढ़े तो इस रचना की पहली ही पंक्ति में कही गई है कि पालू जो है वो लखनवाल जिला गुजरात का रहने वाला था। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है क। तो अगर आपसे पूछे कि किस जिला है तो जिला का नाम आप बताएंगे लखनवाल, ठीक है, लखनवाल का रहने वाला था। और राज्य कौन सा था? गुजरात, ठीक है। दूसरा प्रश्न देखिए, दूसरा प्रश्न हमारा ये रहा कि यह ना होगा किसका कथन है, यानी कि इसका वक्ता कौन है। इसमें भी देखिए चार विकल्प है। पहला है पालू के पिता का, दूसरा बालू का, तीसरा है पालू का और चौथा है सुचालू का। तो यह ना होगा, यह पंक्ति जो है वो पालू का कथन है, इसलिए यहाँ पर सही विकल्प जो है वो है ग। ठीक, अब तीसरा प्रश्न देखिए कि पालू की स्त्री किस रोग का शिकार होकर मर गई, यानी कि कौन सा रोग उसे हो गया था, कौन सी बीमारी हो गई थी जिसके कारण उसकी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पर देखिए क मलेरिया, ख हैजा, ग टाइफाइड और घ तपेदिक। तो इसका जो सही उत्तर है वो है हैजा, ख। पालू की पत्नी को हैजे की बीमारी होती है जिसके कारण की मौत हो जाती है। आइए अब हम लघुत्तरीय प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न कि पालू किस गांव का रहने वाला था। तो यहाँ पर देखिए पालू जो है वो लखनवाल गांव का रहने वाला था। दूसरा प्रश्न, पालू की भाभी अवाक क्यों हो गई? अवाक यानी आश्चर्यचकित क्यों हो गई? तो देखिए पालू की जो भाभी थी उसको आशंका थी, उसको ऐसी चिंता थी कि पालू जो है वो संपत्ति बांटने के लिए झगड़ा करेगा, लड़ाई करेगा, लेकिन पालू जो रहता है वो घर बार छोड़कर जाने की जाने को तैयार हो जाता है। तो ये बात देखकर वो बहुत ही आश्चर्यचकित होती है और पालू अपनी भाभी से बोलता है कि अब घर में नहीं रहेगा, इसलिए उसके बेटे को संभालो। ये बात जो है भाभी सुनकर अवाक रह जाती है, आश्चर्यचकित हो जाती है।
तीसरा प्रश्न देखिए, स्वामी विद्यानंद कौन थे? उत्तर, पालू संन्यास ग्रहण कर ऋषिकेश में रहने लगा और अब वहीं पालू ही स्वामी विद्यानंद के रूप में प्रसिद्ध हो गए। यानी कि जो संन्यास के पहले जो पालू था वो संन्यास के बाद विद्यानंद के नाम से प्रसिद्ध हो जाता है। आइए देखते हैं चौथा नंबर प्रश्न कि भोलानाथ कैसा पुरुष था? उत्तर देखिए, भोलानाथ हाड़ा का बड़ा सज्जन पुरुष था। क्या आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि भोलानाथ जो है वो सज्जन पुरुष था, उसके मन में जो थी वो दया, स्नेह और परोपकार की भावना थी। पालू का वह सच्चा मित्र था। सुखू सुखदयाल के प्रति उसके मन में स्नेह का भाव भी था। ये भोलानाथ के बारे में बताया गया है। इसके बाद पांचवा प्रश्न देखिए कि लोहड़ी क्या है? तो लोहड़ी एक प्रमुख त्यौहार है। यह त्यौहार जो है वो बड़े समारोह के रूप में पंजाब में मनाया जाता है। यानी लोहड़ी लोहड़ी जो है वो मुख्य रूप से पंजाब का एक बहुत ही प्रसिद्ध त्यौहार है। ये छठे नंबर प्रश्न को देखते हैं कि पालू अपने पुत्र को किसके आश्रय में छोड़ गया, यानी किसके पास छोड़ गया था? उत्तर देखिए, पालू अपने पुत्र को अपनी भाभी के आश्रय यानी भाभी के पास वह उसे छोड़कर चला जाता है। बोधमूलक प्रश्न को यदि देखें, पहला प्रश्न है कि पालू किस बात में उस्ताद था, यानी वो किस बात में अच्छा था? उत्तर देखिए, पालू जो है वो बांसुरी और घड़ा बजाने में उस्ताद था। हीर रांझे क्या किस्सा पढ़ने तथा जोग सहती के प्रश्न उत्तर पढ़ने में वह बहुत ही बेजोड़ था, यानी कि बहुत ही अच्छा पढ़ता था, उसके समान कोई भी उस कार्य को इतना अच्छा नहीं कर पाता था। छह नंबर प्रश्न, पालू मन ही मन क्यों कुढ़ता था, क्यों उसे चिढ़ होती थी? देखिए, गांव के लोग पालू के व्यवहार को देखकर सुनकर मुग्ध होते और उसकी अतिशय प्रशंसा करते थे, यानी पालू के व्यवहार से गांव के लोग बहुत ही खुश थे, उसकी प्रशंसा करते थे, परंतु घर के लोग जो थे उसका सम्मान नहीं करते थे, उसके गुणों का कद्र नहीं करते थे। इस बात को लेकर पालू जो है वो मन ही मन कुढ़ता रहता था, चिढ़ता रहता था, उसे ये बात अच्छी नहीं लगती थी। अगर हम ग नंबर प्रश्न की बात करें तो आइए देखते हैं पालू के जीवन में किस तरह का परिवर्तन आ गया। तो देखिए, पालू की 33 वर्ष की अवस्था में शादी हो गई, यानी जब पालू 33 वर्ष का रहता है तो उसका विवाह हो जाता है और जैसे ही उसकी पत्नी आती है उसका संसार बिल्कुल ही बदल जाता है। उसके व्यवहार में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। पहले जहां उसे बांसुरी, किस्से, कहानी इन सबको सुनाना अच्छा लगता था, अब वह इन सब चीज़ों को बिल्कुल ही भूल गया है और इस प्रकार विवाह के पश्चात पालू के चरित्र और व्यवहार में हमें परिवर्तन देखने को मिलता है।
छह नंबर प्रश्न को आइए देखते हैं। स्वामी प्रकाशानंद के पास स्वामी विद्यानंद क्यों गए? देखिए, स्वामी विद्यानंद की भक्ति की सर्वत्र धूम मच गई, पर उनके मन को शांति नहीं मिली। यानी कि स्वामी विद्यानंद थे, उनके मन को शांति प्राप्त नहीं हुई, उन्हें सुख की नींद नहीं आती थी। इसी अशांति, उनके मन में इतनी अशांति क्यों है, इसके समाधान के लिए वे स्वामी प्रकाशानंद के पास गए। अगला नंबर प्रश्न देखिए, सुखदयाल का कलेजा क्यों कांप गया? तो देखिए, भोलानाथ के घर से सुखदयाल अपने घर पहुंचा। भोलानाथ के घर उसने चिमटे से ताई द्वारा मारे जाने की जो बात कही थी वह ताई के कानों तक पहुंच गई। यानी ताई को ये बात पता चल जाता है कि सुखदयाल ने जो है वो वो भोलानाथ को बताया है कि उसने कैसे उसे चिमटे से मारा। तो ये बात जानकर ताई जो है वो अत्यधिक क्रोधित हो जाती है, उसके क्रोध की कोई सीमा नहीं रहती है। अपना क्रोध उतारने के लिए ताई क्या करती है, सुखदयाल को पकड़कर डांटने लगती है और उसका जो डांटती है वो उसके उस रौद्र रूप को, उसकी उस गुस्से वाले व्यवहार को देखकर जो है वो सुखदयाल का कलेजा जो है कांप जाता है। सुखदयाल तो छोटा सा बच्चा रहता है ना, और उसे इतना डांटने मारने पर तो जाहिर सी बात है वो बिल्कुल डर ही जाएगा। आइए छह नंबर प्रश्न को देखते हैं। पालू के चरित्र की प्रमुख विशेषताओं को लिखिए। उत्तर देखिए, पालू अनपढ़ था पर मूर्ख नहीं था, गुणों की खान था। बांसुरी बजाना, किस्से कहानी सुनाना में वो काफी बेजोड़ था। घर के बाहर लोग उसका आदर करते थे, सम्मान करते थे, परंतु घर के भीतर लोग उसका सम्मान तो करते नहीं थे। और जब सन्यासी बन गया तो सन्यासी बनने के बाद पर्वत पे रहता था, पत्थरों पे सोता था। वास्तव में उसके गुणों के प्रति, अपने गुणों के प्रति उसके मन में क्या थी, श्रद्धा थी। वह अपने गुणों के अनुरूप जो है वो कार्य करता था। आइए छह नंबर प्रश्न को देखते हैं। छह नंबर प्रश्न है हमारा, कहानी कहने से हमें क्या शिक्षा मिलती है, सन्यासी कहने से हमें क्या शिक्षा मिलती है? देखिए, इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि गृहस्थ के उत्तरदायित्व का निर्वाह करना ही, यदि आपका संसार है, परिवार है, तो अब उसके प्रति जो आपकी जिम्मेदारियां हैं उसका निर्वाह करना ही वास्तविक संन्यास है। गृहस्थ जीवन का निर्वाह किए बिना निर्वाह किए बिना जो है सन्यासी बनने से मन को शांति प्राप्त नहीं हो सकती है। तो वास्तविकता में कहा गया है कि जो आपका कर्तव्य है, जब तक आप उसका निर्वाह नहीं करते हैं, जो आपका उत्तरदायित्व है उसका यदि आप निर्वाह नहीं करते हैं तो आप कहीं भी चले जाइए, कुछ भी कर लीजिए, वास्तव में आपको शांति प्राप्त नहीं हो सकती है।
आइए आगे के प्रश्नों को देखते हैं। इसके बाद यथा निर्देश उत्तर दीजिए। तो एक मिनट जी, तो इसमें कुछ पंक्तियां दी गई हैं। पहली पंक्ति कि मनुष्य सब कुछ सह लेता है पर अपमान नहीं सह सकता। ये पंक्ति दी गई है पाठ से उठाकर, इसके आधार पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है, इस पंक्ति के लेखक का नाम लिखिए। तो वो आप अच्छे से जानते हैं कि इस पंक्ति के लेखक का नाम सुदर्शन है। दूसरा प्रश्न, सप्रसंग इस पंक्ति का तात्पर्य स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, पालू जो है वो अनपढ़ था पर मूर्ख नहीं। भाई और भाभियां जो थी उसे बात बात पर ताने देते थे, घृणा करते थे। पालू जो है ये सब कुछ सह लेता था, पर इतना जो अपमान होता था उसे वह सहन नहीं कर पाता था। इस अपमान को देखकर वो जो है प्रतिकार स्वरूप विरोध करने के लिए बात को कही गई है कि मनुष्य सब कुछ सह लेता है पर अपमान नहीं सह सकता है। तो ये बात इस संदर्भ में कही गई है। आइए ख नंबर प्रश्न को देखते हैं। इसमें ख नंबर की पंक्ति को पढ़ते हैं। सारे गांव में तुम्हारी मिट्टी उड़ रही है, अब भी बताने की बात बाकी रह गई। का पहला प्रश्न, तुम्हारी शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है, मिट्टी उड़ने का क्या तात्पर्य है। देखिए यहाँ तुम्हारी शब्द का प्रयोग पालू के लिए किया गया है। मिट्टी उड़ने का तात्पर्य है बदनामी होना। इस आधार पर जो दूसरा प्रश्न है कि इस अंश की, दूसरा प्रश्न देखिए, इस अंश की व्याख्या कीजिए। उत्तर देखिए, पालू के पिता पालू से अपनी नाराजगी को व्यक्त करते हुए कहते हैं तुम जो है वो हमेशा अपनी पत्नी के पास, अपनी स्त्री के पास बैठे रहते हो। अपना विचार प्रकट करते हुए कहने लगे कि जो गांव भर में तुम्हारी बदनामी हो रही है। जो पालू के पिता हैं वो बताते हैं कि तुम जो है वो सदा स्त्री के पास बैठे रहते हो, इसलिए कारण सारे गांव में तुम्हारी बदनारी बदनामी हो रही है। तो क्या अब भी जो है मुझे तुम्हें कुछ बताने की जरूरत है, कहने की जरूरत है, क्या तुम इस बात को खुद नहीं समझ सकते हो? तो ये बात कही गई है। आइए ग नंबर पंक्ति को देखते हैं। पहला प्रश्न, यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है? उत्तर देखिए, यह पंक्ति सन्यासी पाठ से उद्धृत है। आप पाठ का नाम अच्छे से जानते हैं। दूसरा प्रश्न, किनके हृदयों में गांठ बन गई और क्यों? उत्तर देखिए, पालू और उसके पिता के हृदय में गांठ बन जाती है। गांठ बन जाने का मतलब भेदभाव हो जाना, या फिर हम कह सकते हैं मन में दूरियां आना जिसे हम कहते हैं। तो पत्नी को घर भेजने की बात जब उसके पिता कहते हैं, प्रस्ताव देते हैं कि तुम अपनी पत्नी को घर भेज दो, तो पालू जो है इस बात को अस्वीकार कर देता है, इस बात को नहीं मानता है। तो पिता जो है क्रोधित होकर उसे घर से किनारे करने को कह देते हैं, यानी घर छोड़ने के लिए कहते हैं। तब पालू भी जो है वो कड़े उत्तर देते हुए कहता है, कड़े स्वर में अपनी बात कहता है, वह कहीं नहीं जाएगा, इसी घर में रहेगा, खाएगा, कौन उसे निकाल सकता है। इस बात पर दोनों के हृदय में गांठ बन गई, यानी दोनों के हृदय में मतभेद पैदा हो जाता। चौथी पंक्ति को देखते हैं। स्वामी विद्यानंद के आंखों में आंसू आ गए। का पहला प्रश्न, स्वामी विद्यानंद कौन थे? तो देखिए, पालू ही स्वामी विद्यानंद था। गृहस्थ जीवन त्याग पालू ऋषिकेश जाकर स्वामी विद्यानंद के रूप में प्रसिद्ध हो गया। दूसरा प्रश्न, उनकी आंखों में आंसू क्यों आ गए, स्पष्ट कीजिए। उत्तर देखिए, स्वामी विद्यानंद घर के अंदर गए। मैना के समान चहकने वाला सभी को प्यारा नटखट बालक सुखदयाल उदासीनता की मूर्ति बना था। उसकी इस अवस्था को देखकर जो है स्वामी विद्यानंद बिल्कुल दुखी हो जाते हैं, की आंखों में आंसू आ जाता है। आइए अब इस पाठ से संबंधित जो है हम भाषा बोध के प्रश्नों को देखते हैं। हम लोगों ने इस पाठ से संबंधित जो है वो वस्तुनिष्ठ प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न और बोधमूलक प्रश्न देख लिया है। अब इस पाठ से जो संबंधित हमारे भाषा बोध के प्रश्न हैं हम उसे देखते हैं। इसमें सबसे पहला जो हमें दिया गया है वो कहा गया है कि हम जो है इसमें निम्नलिखित शब्दों के उपसर्ग एवं मूल शब्द को पृथक करें। ठीक है, पहला शब्द है अभिमान। अभिमान में जो हमारा उपसर्ग है, मैं यहाँ लिख देती हूँ, ध्यान रखिएगा, उपसर्ग और मूल शब्द। ये जो हमारा अभिमान शब्द है इसमें जो उपसर्ग है वो है अभि, और इसके भीतर जो मूल शब्द है वो है मान। आपको पता ही है कि उपसर्ग में हमेशा जो मूल शब्द होता है उसके आगे लगता है, यानी उपसर्ग हमेशा मूल शब्द के आगे बन लगता है, इसीलिए यहाँ पर जो मूल शब्द है वो मान, उसके आगे उपसर्ग लगा है, इसलिए बना है अभिमान। ठीक इसी तरीके से असंभव है, असंभव में अ जो है वो है उपसर्ग और मूल शब्द हमारा है संभव। इसी तरीके से निष्ठुर में निह उपसर्ग है और ठुर जो है वो हमारा मूल शब्द है। निर्लज में निह उपसर्ग और लज जो है वो हमारा मूल शब्द। अनपढ़ में अनपढ़, ठीक है। अपमान में अप उपसर्ग है और मान जो है वो हमारा मूल शब्द है। प्रतिक्षण के अंतर्गत प्रति, प्रतिक्षण के अंतर्गत प्रति उपसर्ग और क्षण हमारा मूल शब्द। तो यहाँ यहाँ पर हम लोगों ने पाठ में आए जो कुछ उपसर्ग है उसको किया और अब देखिए यहाँ पर आपके सामने प्रत्यय आ चुका है। उपसर्ग जहाँ आगे लगता है वहीं प्रत्यय जो है वो पीछे लगता है।
तब जाके शब्द बनता है। तो यहाँ है हमारा मूल शब्द और ये रहा प्रत्यय। देखिए तो इसमें झांकियों में हमारा जो मूल शब्द है वो है झांकी और प्रत्यय है हमारा यो। इसी तरीके से धीरता में धीर, मूल शब्द ता प्रत्यय, नम्रता में नम्र ता प्रत्यय, व्याकुलता में व्याकुल और उसके साथ लगा ता प्रत्यय तो बना व्याकुलता। प्रसन्नता के भीतर प्रसन्न, यह बहुत ही आसान है, आप कर सकते हैं। उसके साथ ता प्रत्यय, सुंदरता में सुंदर और ता प्रत्यय, तो आपका शब्द बन जाएगा सुंदर ता। ठीक है, आइए अब हम इस पाठ से संबंधित जो दिया गया है पर्यायवाची शब्द उसको देखिए। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए, यानी कि यहाँ पर हमें पर्यायवाची बताना है। सबसे पहला है विधाता। विधाता का क्या मतलब होता है? विधाता का मतलब होता है भगवान, ईश्वर। एक मिनट, भगवान और आप ईश भी लिख सकते हैं। इसी तरीके से चिड़िया का पंछी, नभचर, विहग, हग भी लिख सकते हैं। संसार का जगत, जग, दुनिया, जगत, जग, जगत, दुनिया। चित्र का छवि, तस्वीर और दृश्य। इसी तरीके से वस्त्र, वस्त्र का कपड़ा आप भी जानते हैं, ये सामान्य ही है। इसी तरीके से चीर और पट। वाटिका का आपका, वाटिका का अर्थ होता है बाग बगीचा, जिसे हम कहते हैं वन, उपवन और बाग। ठीक है, यहाँ पर यह हमारा पर्यायवाची शब्द हो गया। अब हम इस पाठ से संबंधित जो विलोम शब्द है उसे करेंगे। एक सेकंड।
ठीक है, आइए इस पाठ से संबंधित जो विलोम शब्द है उसमें देखते हैं हम। तो सबसे पहला है सुंदर, सुंदर का कुरूप। ठीक इसी तरीके से मूर्ख, मूर्ख का चतुर, विष, विष का अमृत, चंचल, चंचल का शांत और अशांति का शांति। ये हमारा विलोम शब्द है। और अब जो है उसके बाद जो है हम पांचवा नंबर जो आखिरी प्रश्न है उसे देखेंगे कि निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। मैं बार बार कहती हूँ वाक्य प्रयोग स्वयं से करने का प्रयास करना चाहिए ताकि आप चीज़ों को अच्छे से सीख पाएँ, समझ पाएँ। यहाँ मैं केवल आपकी सहायता के लिए बता दे रही हूँ, परंतु यदि आप इसे स्वयं करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो आइए देखते हैं। पहला शब्द है हमारा पिंजरा। तो तोता, आपको याद होगा कक्षा छः में आपने पढ़ी होगी तिवारी का तोता, वहीं से ये वाक्य है, तोता पिंजरा में कैद है, में कैद है। इसी तरीके से गृहस्थी, गृहस्थी का अर्थ क्या है तो पता ही है, जिसे हम परिवार कहते हैं, मतलब शादी के बाद, तो वो तो पालू गृहस्थी का भार ना ले सका। एकाग्र, हमें ये वाला है यहाँ पे देखिएगा, हमें एकाग्र होकर कार्य करना चाहिए। इसके बाद धर्मशाला का देखते हैं हम लोग। धर्मशाला का क्या है, मुझे धर्मशाला में रहना पड़ा। देखिए ये मैं एक सामान्य वाक्य बना दे रही हूँ, आप इससे अच्छे भी वाक्य बना सकते हैं, सही वाक्य बना सकते हैं। तो स्वयं से प्रयास जरूर करें ताकि आप चीज़ों को सीख सकें। और इसके बाद ये हमारा आखिरी का वाक्य जो है वो समारोह। तो लिखते हैं, कल समारोह है, कल समारोह में जाना है। या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि पाठ में एक पंक्ति है, आप उसे भी लिख सकते हैं कि पालू के बगैर कोई समारोह या आयोजन नहीं हो सकता था। तो इस तरीके का कोई भी आप एक वाक्य बना सकते हैं। स्वयं से प्रयास करें, वो ज़्यादा बेहतर होगा, वो आपके लिए सीखने के लिए ज़्यादा उचित होगा। तो इस पाठ से संबंधित जो प्रश्न उत्तर है उसे हमने देख लिया है, उसे हम लोगों ने कर लिया है। आशा है कि ये आप लोगों के लिए उपयोगी होगा, ये आपकी पढ़ाई में आपको सहायता प्रदान करेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इससे आपको निश्चित तौर पर कुछ फ़ायदा हुआ हो, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।